वज़ीर ख़ारजा का ये कोई ना ऑफिशियल विज़िट था, ना ये कोई वर्किंग विज़िट था। अब इस विज़िट को क्या मैं नाम दूँ मुझे नहीं समझ नहीं आती, क्योंकि एक विज़िट था जो कि हो गया जिसमें कोई ऑफिशियल टॉक्स नहीं थी एज सच।
Pakistan का सऊदी अरब और UAE से बिगड़ते संबंधों के बीच भारत के थल सेनाध्यक्ष मनोज मुकुंद नरवणे की अप्रत्याशित और सफल यात्रा Pakistan के लिए एक बड़े झटके से कम नहीं थी। इसी झटके के असर को कम करने के लिए Pakistan के विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी बिना बुलावे के भागे भागे UAE पहुंच गए हैं, पर लगता है कि बात बनी नहीं है। एक ओर जहां भारत के थल सेनाध्यक्ष की यात्रा को ऐतिहासिक और अति सफल यात्रा के रूप में देखा जा रहा है, वहीं ओर शाह महमूद कुरैशी की यात्रा कहीं Pakistan के लिए शर्मिंदगी का कारण तो नहीं बन रही है। इस पर चर्चा हम वीडियो के अंत में करेंगे, लेकिन पहले देखें इस वीडियो का अगला भाग।
इस दौरे से हम कोई तवक्को भी बहुत ज़्यादा नहीं रख रहे थे। बुनियादी तौर पे ये एक विज़िट था जो टू ब्रेक द आइस, और मेरा अपना ख़्याल ये है कि बहुत से लोगों का ख़्याल था कि शायद ये विज़िट होगा तो जो वीज़ों का मामला है उसमें सस्पेंशन है वो शायद सस्पेंशन ख़त्म हो जाए, लेकिन मुझे बहरहाल इस विज़िट से ये उम्मीद नहीं थी कि ये वीज़ा जो सस्पेंशन का मामला है वो हट जाएगा, क्योंकि उसमें बहरहाल एक पॉलिटिक्स भी है। क्योंकि अगर सिर्फ कोरोना वायरस की बात होती तो फिर भारत में जिस तरीके से कोरोना वायरस फैला हुआ है या बाकी जो वेस्टर्न कंट्रीज़ में, तो पहले तो उन पे वो सस्पेंड करते वहाँ का वहाँ के लोगों के लिए वीज़ा। तो चूँकि ये टर्की, Pakistan, ईरान जो दूसरे कैंप के लोग हैं, दूसरे कैंप के ममालिक हैं, उन पे उनको सस्पेंड किया गया है, तो इससे ये बिल्कुल बात वाज़ेह हो जाती है कि इसके पीछे पॉलिटिकल मुहर्रिकात हैं इस डिसीशन की जो UAE ने लिया है। अब नाज़रीन, चूँकि ये एक इनफॉर्मल सा विज़िट था, इसको हम कोई नाम भी ऐसे नहीं दे सकते, कुछ कुरैशी साहब के लिए कुछ ऐसा इशाया भी नहीं हुआ उनके काउंटर पार्ट की तरफ से, ना कोई ज़ोहराना दिया गया। जो बाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई वो भी उन्होंने अपने मेरे अपने एम्बेसी में ही की, अबू धाबी में, सफारत खाने में। उसके बाद कोई जॉइंट स्टेटमेंट भी नहीं आई। तो ये सारी चीज़ें इसलिए नहीं हुई कि ये होता है यूजुअली जब ऑफिशियल विज़िट हो तब ये चीज़ें होती हैं। चूँकि ये एक इनफॉर्मल सा विज़िट था और Pakistan के इनिशिएटिव पे हुआ, तो इस वजह से हम हमें कोई डॉक्यूमेंट इसका नज़र नहीं आया। गो कि हमारी मिनिस्ट्री ने एक मोफा ने एक प्रेस रिलीज़ भी इशू किया। फिर क्राउन प्रिंस से प्रिंस से कोई मुलाकात नहीं हुई, कोई कॉल नहीं थी कुरैशी साहब की। जहाँ तक प्रेस कॉन्फ्रेंस का ताल्लुक़ है, मेरा अपना ख़्याल ये है कि थोड़ा सा वज़ीर ख़ारजा साहब ने जो भारत के बारे में कहा है फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन और फिर सर्जिकल स्ट्राइक, उसको अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस को शुरू ही वहाँ से उन्होंने किया। ये थोड़ा सा मेरे ख़्याल में इसको द अदर वे राउंड होना चाहिए था। पहले तो वो बायलैटरल जो अपनी मुलाकातें हुई उनकी बात करते। मैं कतन ये नहीं कह रहा कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का ख़दशा नहीं है, यकीनन है और भारत चाहेगा कि डाइवर्ट करे, उसकी हमेशा कोशिश ये रही है। लेकिन जो एम्फेसिस होना चाहिए था वो अपना बायलैटरल जो उनकी बातें हुई हैं, मुलाकातें हुई हैं, उस पर होना चाहिए था ज़्यादा, क्योंकि लोगों में ज़्यादा इंटरेस्ट उसमें ही था कि वो बताएं। लेकिन चूँकि शायद वो बाहर गए हुए थे तो उन्होंने सोचा कि इसी से ही स्टार्ट कर लेता हूँ, तो वो मुझे थोड़ा सा आउट ऑफ प्लेस लगी ये चीज़ को कि बाद में ये क्वेश्चन आंसर सेशन में या बाद में अपनी स्टेटमेंट में भी इसको शामिल कर सकते थे। लेकिन आगाज़ भारत प्रेस कॉन्फ्रेंस का जो उनके अपना बायलैटरल विज़िट था उस पर फोकस ज़्यादा करना चाहिए था। उस फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की वजह से जो बायलैटरल विज़िट की अहमियत है उसमें जो है थोड़ा बहुत वो मेरे ख़्याल में पसे पुश चला गया मामला।
प्रत्येक देश अपने देश के हित का ही ध्यान रखकर अपनी विदेश नीति बनाता है। आज की तारीख में सऊदी अरब और UAE का हित भारत से ज़्यादा जुड़ा हुआ है बनस्पत की Pakistan के। सऊदी अरब UAE दोनों देशों की अर्थव्यवस्था मुख्यतः तेल पर आधारित है और भारत विश्व में तेल का चीन के बाद दूसरा बड़ा उपभोक्ता है। इसके अलावा दोनों देशों को यह पता है कि यह तेल आधारित अर्थव्यवस्था लंबे समय तक नहीं चल सकती, इसलिए अन्य क्षेत्रों में भी इन दोनों देशों ने भारत के साथ व्यापार के दरवाजे खोले हैं। 2017-18 के आंकड़ों के अनुसार भारत और सऊदी अरब के बीच व्यापार 33.7 बिलियन डॉलर का हुआ, जबकि Pakistan के साथ मात्र 1.8 बिलियन डॉलर का हुआ। उसी तरह UAE के साथ भारत और UAE का व्यापार 60 बिलियन डॉलर हुआ, उस लेकिन Pakistan के साथ मात्र 8 बिलियन डॉलर ही हुआ। इसी रिश्ते को और मजबूत करने के लिए पिछले साल इन दोनों देशों ने अपने देश के सबसे बड़े नागरिक सम्मान से भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को नवाजा भी, जब भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इन दोनों देशों की यात्रा पर गए थे। कश्मीर के मुद्दे पर Pakistan यह चाहता था कि चूंकि सऊदी अरब और UAE मुस्लिम देश हैं, इसलिए यह दोनों देश Pakistan का समर्थन करे और भारत की निंदा करे, पर दोनों देशों ने इसे भारत का अंदरूनी मुद्दा बताकर Pakistan के प्रस्ताव को खारिज कर दिया था। Pakistan यह भी चाहता था कि ओआईसी की बैठक सऊदी अरबिया 5 अगस्त 2019 के तुरंत बाद, जिस दिन भारत ने जम्मू कश्मीर का विशेष दर्जा समाप्त किया था, बुलाए, पर सऊदी अरबिया ने इससे भी इनकार कर दिया। Pakistan का चीन के इशारे पर ईरान के नज़दीक जाना, जबकि ईरान से सऊदी अरब और UAE की पुरानी दुश्मनी चल रही है, यह भी Pakistan, सऊदी अरबिया और UAE के रिश्ते में दरार डालने का काम किया। इसी बीच Pakistan के विदेश मंत्री ने यह बयान दे डाला कि ओआईसी की समानांतर एक अलग मुस्लिम देशों का गुट टर्की और मलेशिया के साथ मिलकर बनाने जा रहे हैं, रिश्तों में लगी आग में यह बयान पेट्रोल का काम किया। UAE जो भी करता है वह सऊदी अरब के इशारे पर करता है। UAE ने इजराइल को मान्यता देने का पहल कर चुका है और अब Pakistan पर भी यह दबाव डाला जा रहा है कि वह भी इजराइल को मान्यता दे। Pakistan इसमें हीला हवाली करने में लगा हुआ है। इसी कारण दबाव बनाने हेतु पिछले दिनों 18 नवंबर को UAE ने Pakistan के नागरिकों का वीज़ा देना बंद कर दिया और आधार बनाया गया कि कोविड के चलते यह वीज़ा देने का काम रोका गया है, जबकि भारत में भी कोविड है लेकिन भारत के लोगों को वीज़ा देने का काम नहीं रोका गया है। आप लोगों को ज्ञात होगा कि इजराइल और भारत में बहुत गहरी रिश्ते अभी हर क्षेत्र में चल रहे हैं। इसी कारण Pakistan इजराइल को मान्यता देने में हीला हवाली कर रहा है। लेकिन आज की तारीख में Pakistan जिस गुट में खड़ा है उससे यह नहीं लगता है कि उसके संबंध सऊदी अरबिया और UAE से निकट भविष्य में अच्छे होने वाले हैं। और यही कारण है कि Pakistan के विदेश मंत्री हालांकि UAE तो गए थे लेकिन उनको खाली हाथ लौटना पड़ा। आप अगर हमसे जुड़ा रहना चाहते हैं तो कृपया मेरे channel को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन भी दबा दें ताकि नई वीडियो की जानकारी तुरंत आप तक पहुंच जाए। धन्यवाद। जय हिंद।